Hi guys, welcome to my youtube channel. I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आज आप लोगों के साथ share krne wali hu कि हेयर वॉश कैसे करते हैं, सही तरीका क्या होता है। तो इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के साथ मैं share कर रही हूँ कि आप लोगों को हेयर वॉश कैसे करना चाहिए और सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले मैंने अपनी जो चोटी बना रखी थी उसे ओपन किया और कंघी किया अच्छे से। बहुत ही अच्छे से कंघी करना होता है। इससे आप जब अपने बालों को धुलते तो बाल टूटते नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं टूटते। जो भी टूटना होता है बस कंघी के टाइम पे ही टूट जाते हैं धुलने के पहले। तो आपको कंघी करना बहुत ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले आपको बाल कर धुलने से पहले आपको बाल खींचने हैं। उसके बाद जो आपका शैम्पू होगा इस्तेमाल, जो भी आप शैम्पू करते हो उसे आप लेंगे और अच्छे से पानी में डालेंगे। मतलब आप चाहे कोई सा भी शैम्पू ले, लेकिन हमेशा उसको आप लोगों को घोल लेना है। उसके बाद आपको बाल गीले करना है। मैंने बाल गीले कर लिए थे बहुत अच्छे से। और हाँ, एक चीज़ के लिए मैं सॉरी बोलना चाहूँगी, मेरा कैमरा जो कैमरा क्या सॉरी मोबाइल मम्मी ने पकड़ रखा था, क्योंकि गाय के बच्चे बंधे हुए थे ना, तो डर लग रहा था कहीं ट्राईपॉड पे पैर या पूँछ ना मार दे, जिसकी वजह से मेरा मोबाइल जो है पानी में गिर जाए तो फिर ख़राब ही हो जाता है। इसी वजह से मैंने अपना मोबाइल मम्मी को पकड़ा रखा था, जिसकी वजह से आ, अच्छी वीडियो शायद नहीं बन पा रही। लेकिन हाँ, ये वीडियो आ, एक सब्सक्राइबर ने कहा था, उनके लिए मैंने बनाया है, क्योंकि बहुत पहले उन्होंने बोला था, इसी वजह से तो मैं उनके लिए बना रही हूँ। तो जो भी है वीडियो में अच्छी लगे तो भी ठीक है, ना अच्छी लगे तो भी ठीक है। कोशिश की है कि हाँ मैं उनकी डिमांड पूरी कर दूँ, जैसे भाई जैसे भी आई है अभी इस टाइम पे आप एडजस्ट कर लेना। कोशिश कर रही थी कि ठीक ठाक बन जाए, पर मम्मी नहीं पकड़ पा रही थी। तो मैंने सबसे पहले अपने बालों को भिगाया। बालों को भिगाने के बाद जो शैम्पू का घोल बना रखा था पहले से, जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हो वही शैम्पू आप यूज़ कर लें। उसके बाद जो है मैंने अपने बालों पे डाला है और अच्छे से अपने बालों पे हल्के हाथ से आ, लगाया है और हल्के हाथ से मसाज किया है शैम्पू से। मल मल के शैम्पू को पूरे सिर में करना है शैम्पू। ओके। और जब आपको लगे कि हाँ आपका शैम्पू कम कम हो रहा है, उसके बाद जो भी बचा हुआ उसको भी डाल लें, क्योंकि कम ज़्यादा ऑयल जिसके सिर में लगा हुआ होता है उसी हिसाब से शैम्पू भी लगता है। मेरे में दो पाउच हो गया था और मैं पाउच वाला ही यूज़ करती हूँ। तो जैसा जिसका भी होता है वैसे यूज़ करता है, वैसे मैं पाउच वाला यूज़ करती हूँ, तो वही मैं बता रही हूँ शैम्पू। और प्रोडक्ट का नाम अगर आप लोग जानना चाहोगे तो ठीक है, बता दूँगी। वैसे ज़्यादा गर्मी होती है तो अलग तरीके से धुलती हूँ, अभी तो इतनी ज़्यादा गर्मी भी नहीं है कि जिसकी वजह से मुझे वो सारी चीज़ें यूज करना पड़े, तो बस नॉर्मल शैम्पू यूज किया था।
तो मैंने अच्छे से अपने बालों को शैम्पू किया है और रगड़ रही थी हल्के हाथ से। बालों को ज़्यादा तेज़ नहीं रगड़ना है अपने बालों को, वरना जड़ें थोड़ी सी रगड़ की वजह से कमज़ोर हो जाती है, जिसकी वजह से बाल टूटने लगते हैं। उसके बाद अच्छे से पानी से धुलना है, एक भी शैम्पू ना रह जाए। आपको बहुत अच्छे से अपना शैम्पू साफ़ करना है सिर में से। मैंने बहुत ही अच्छे से साफ़ कर दिया अपने सिर को पानी से। आप लोगों को लग रहा होगा शायद मैं ज़्यादा प्रेशर डाल करके बालों को रगड़ रही, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। बस हाँ, शैम्पू को जो है वो सारा साफ़ करना ज़रूरी होता है, तो बस हल्के हाथ से ही रगड़ रही थी अपने बालों को। बहुत ही अच्छे से अपने बालों को पानी से साफ़ करना होता है, वरना नुकसान ही हो जाता है बालों को। झड़ना, टूटना, खुजली, ये सारी चीज़ें तो हो ही जाती हैं। उसके बाद से आपको अपने बालों को बा मैंने हाँ बाल्टी टब वगैरह नहीं मैंने लिया था, क्योंकि मैं बाथरूम में वीडियो नहीं बनाई थी, आँगन में बनाई थी। तो उस चीज़ के लिए मैंने पहले भी बोल दिया कि प्रॉब्लम थी, बच्चे थे, गाय के बंधे हुए थे, दो दो बच्चे थे, तो इसी वजह से और ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। तो मम्मी को मोबाइल पकड़ा रखा था मैंने, इसी वजह से ज़्यादा अच्छी वीडियो नहीं बन पाई है, लेकिन कोशिश की हूँ कि बन जाए, ठीक ठाक समझ आ जाए। इसी वजह से आज मुझे आवाज़ भी डालनी पड़ रही, क्योंकि गलत चीज़ बन भी गई, मुझे पता भी है कि इतनी अच्छी नहीं बन पाई है वीडियो, तो इसी वजह से मैंने आज वॉइस भी डाल दी है इसमें आप लोगों को बताने के लिए। तो जैसा भी आप लोग देख लेना, अगर कुछ ज़्यादा बुरा लग रहा है, अच्छा भी लगे तो भी आप लोग कमेंट करके बताना ज़रूर। कमी तो है ही मुझे मालूम है, लेकिन और भी जो भी चीज़ें हों आप बताना। वैसे मैंने जब बाल धुले थे खींचते टाइम तो थोड़े से झड़े थे, क्योंकि इतना ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ हल्के फुल्के तो फिर झड़ते हैं तो नॉर्मल बात होती है, लेकिन धुलते टाइम सिर्फ दो ही तीन बाल निकले थे। हमेशा की ये चीज़ होती है, जब भी मैं धुलती हूँ तो बस दो ही तीन बाल निकलते हैं। उसके बाद जो है आप देख सकते हो कैसे लेयर लेयर बनी थी। मैंने बाल्टी पे अपने बालों को डिप किया बहुत अच्छे से, दो तीन पानी में मैंने डिप किया है चेंज करके, अच्छे से कान बचा करके, क्योंकि कान में पानी जाने से प्रॉब्लम भी हो जाती है और ये चीज़ मैं खुद ही झेल रही हूँ, अपने कान में फंगल हो रखा है। और इसी वजह से मैं सबको यही बोलूँगी कि जब भी आप सिर धुले नहाते टाइम अपने कान को ज़रूर बचाएँ, पानी नहीं जाए, शैम्पू नहीं जाए, सारी चीज़ें, क्योंकि बाद में प्रॉब्लम होती है। तो आपको अच्छे से बाल अपने मतलब बाल को डिप करना है बकेट में, टब में, जो भी आप यूज करते हो। मैंने तो आँगन में किया था तो बाल्टी ले रखा था मैंने, तो अच्छे से डिप किया। उसके बाद जो है मैंने अपने बालों को अच्छे से मोड़ करके पानी हल्का सा निचोड़ दिया।
और पानी निचोड़ने के बाद मैंने बन बना लिया। हाँ देख सकते हो। फिर भी मम्मी ने ऊपर कैमरा नहीं कर रखा था, उनको बोला मैंने कि थोड़ा सा ऊपर कर दो मम्मी के मोबाइल को, तभी ऊपर हल्का सा करिए। और आप देख भी सकते हैं कि मैंने कितना वो किया है, फिर भी समझ नहीं आ रहा था। ठीक है, जैसा भी है मैंने कोशिश करी कि बन जाए। और देख सकते हो सिर्फ दो ही तीन बाल थे, दो ही बाल थे, मैंने दिखाने की कोशिश की पर उतने के लिए नहीं है। अगर ये वीडियो मेरी अच्छी लग रही है तो आप लोग प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं।